पंचमुखी हनुमान मंदिर के महंत ने विसर्जन पर भक्तों को सलाह दी है कि कोरोना काल की परिस्थिति में विसर्जन के दौरान सोशल डिस्टेंसिंग का ध्यान रखें। भोपाल से ताहिर खान की रिपोर्ट।
श्री महामंडलेश्वर राम भूषण दास पंचमुखी हनुमान मंदिर से महंत जी बोल रहा हूँ। सभी भोपाल वासियों से ये सभी भक्त और भोपाल वासियों से ये अनुरोध है कि गणेश जी की प्रतिमाएं ये आफतकालीन में जो अभी कोरोना काल चल रहा है, इसमें भीड़ भाड़ ना हो। गवर्नमेंट ने भी व्यवस्था किया है, हम लोगों को भी चाहिए कि हम लोग भी सब लोग जो है सहयोग करें और गणेश मूर्तियों को विधि विधान पूजा पाठ करके उनका पूरा पूजा पाठ करके नौ दिन का जो पूजा चल रहा है वो करके पूजन करके और विधि विधान से उनको एक टप में जल में करके विसर्जित करें। बाहर जाने से भीड़ इकट्ठा होगी, उसमें कोरोना बढ़ने का डर है। इसी व्यवस्था के चलते ये व्यवस्था की गई है। तो आप अपने अपने घरों में जो है जल में विसर्जित करके जो उनकी मट्टी हो वो घर के गमला है या पास में पीपल का पेड़ है, वहाँ आप विसर्जित कर सकते हैं, उसमें कोई दिक्कत नहीं है। जब आफतकाल होता है तो सबको सहयोग देना चाहिए, क्योंकि गणेश जी विघ्नहर्ता हैं, संसार के विघ्न को दूर करते हैं। ये गणेश दो हैं, एक आदि गणेश, एक शंकर जी के पुत्र गणेश। तो ये आदि गणेश की पूजा होती है तो संसार को रखने वाले होते हैं। इसलिए मेरा अनुरोध है कि सभी भक्त लोग, सभी भक्तजन गणेश जी की मूर्ति को ऐसे करके ऐसे विसर्जन करें, घर में टप में रख के जब मट्टी हो जाए तो उस मट्टी को गमला में रख दें या कोई वृक्ष में या कहीं बगिया में रख दें, या पीपल का पेड़ अगर आप घर के सामने है तो पीपल के पेड़ में रख दें। ऐसे करके ऐसे गणेश जी का पर्व मनाया जा सकता है। आप लोग ऐसा विधि विधान से कर सकते हैं। इसी के साथ मेरा शुभ आशीर्वाद सब भोपाल वासियों को, और सब मैं सोचता हूँ कि सब लोग हमारे हिंदू धर्म अवलंबी जो हैं सब ये ऐसा कार्य करेंगे तो अच्छा लगेगा। और इसी के साथ मैं अपने वाणी को विराम देता हूँ। सबको आशीर्वाद।
हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं हमारा channel S W twenty four news. हमारे सारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और पास में लगे बेल आइकन को दबाना बिल्कुल भी ना भूलें।